Hi guys, I am Vanshika Agrawal और आज हम पढ़ेंगे class second NCERT English book का chapter Strange Talk. So let's start. A little green frog lived under a log and every time he spoke, instead of saying good morning, he only said croak croak. So एक छोटा हरा मेंढक जो पेड़ के तने के नीचे रहता है, लॉग यानी पेड़ का तना या फिर कोई मोटी डाली हो सकती है, और वो हर समय बोलता ही रहता है, लेकिन वो गुड मॉर्निंग बोलने के बजाय हमेशा क्रॉक क्रॉक बोलता है। A duck lived by the water side and little did he lack, but when we asked how do you do, he only said quack quack. And एक डक है, एक बतख है जो कि पानी के किनारे या फिर तट पर रहती है और उसे किस बात की कमी है, क्योंकि जब भी हम उससे पूछते हैं कि आप कैसी हो, वो बस क्वैक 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 बोलती है। And a little pig lived in a sty as fat as he could be, and when he asked for dinner he cried aloud wee wee. So एक छोटा सुअर जो स्टे में रहता है, स्टे हम जो सुअर का घर होता है उसे हम स्टे बोलते हैं। एक छोटा सुअर जो स्टे में रहता है और वो बहुत मोटा है, लेकिन जब भी वो हमें किसी को डिनर के लिए पूछता है तो वो चिल्लाता है wee wee. Three pups lived in a kennel and loved to make a row, and when they meant may we go out, they said bow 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 bow. So three pups यानी तीन पप्पी हैं जो कैनल में रहते हैं। कैनल यानी जो पप्पीज़ का घर होता है उन्हें हम कैनल बोलते हैं, और उन्हें लाइन बनाना बहुत पसंद है। और जब भी उन्हें कहना होता है मे we go out यानी हम बाहर जाएं, तो वो बोलते हैं भो भो। So if all these animal talked so much as little girls and boys and all of them tried to speak at once, wouldn't it make a noise? So अगर ये सारे जानवर बहुत ज़्यादा बात करते बिल्कुल छोटे लड़के और लड़कियों की तरह, और वो एक साथ बोलने की कोशिश करते, तो वो क्या शोर मचाते। सो, ये थी इस पोएम की explanation. अब हम न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। न्यू वर्ड्स में हमें बताया गया है इंस्टीड। इंस्टीड यानी केवल या बजाय, लैक यानी कमी, स्टे यानी जो सुअर का घर होता है उसे हम स्टे बोलते हैं, एंड पपीज़ के घर को हम कैनल बोलते हैं, रो यानी लाइन एंड मेंट यानी मतलब, राइट। सो नेक्स्ट हमारे पास है इसके question answers from reading is fun. Are these sentences true और फॉल्स? यहाँ पर हमें कुछ सेंटेंस दी गई हैं, हमें बताना है कि ये ट्रू है या फॉल्स है। A little green frog said quack quack. क्या जो लिटिल छोटा हरा मेंढक था वो क्वैक क्वैक बोलता था? नहीं, वो तो क्रोक क्रोक बोलता था। यहाँ आप लिखेंगे false. A little pig loved pig loved make a row. क्या जो छोटा पिग था, छोटा सुअर था, उसे लाइन बनाना अच्छा लगता था? नहीं, ये भी फॉल्स है।
A duck only said croak croak. क्या जो डक थी वो सिर्फ क्रोक क्रोक बोलती थी? नहीं, वो तो क्वैक क्वैक बोलती थी। ये भी फॉल्स है। A pig cried aloud wee wee. जो पिग था, जो सुअर था, वो चिल्लाता था वी वी। ये तो ट्रू है, सो आप यहाँ ट्रू लिखेंगे, राइट। सो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके पास है वो है let's write complete the questions with the words in the boxes. So यहाँ पर आपको कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिन्हें आपको क्वेश्चन वर्ड फिल करके पूरा करना है। जैसे फर्स्ट हमें दिया गया है डैश इज़ योर नेम, यहाँ आप भरेंगे what is your name. Second में आप भरेंगे how old are you, and next जो थर्ड है आपके पास वो आप भरेंगे where do you play. And जो नेक्स्ट uh, हमारे पास है उसमें भी आप वेयर भरेंगे। एंड अगर आप थर्ड वाले में चाहते हैं तो आप व्हेन भी भर सकते हैं, यानी when do you play, right. So next जो हमें दिया गया है वो है tick the correct word. We did not shoot shout in the class. हमें क्लास में क्या नहीं करना चाहिए, शूट या शाउट? हमें चिल्लाना नहीं चाहिए। आप यहाँ पर शाउट पर टिक करेंगे। Do you like to drink water water, इसमें आप वाटर पर टिक करेंगे। And he tired tried to climb the tree, इसमें आएगा tried. Will you please please help me, इसमें आप प्लीज़ पर टिक करेंगे। I can see see with my eyes, इसमें आप एस डबल ई वाले पे टिक करेंगे। Make sentences using the following words. अब हमें इन वर्ड्स का यूज़ करके सेंटेंसेस बनानी हैं। फर्स्ट हमें दिया गया है इज़, सो इसमें आप कर सकते हैं is this your pen, and are में आप कर सकते हैं how are you, and have में आप भर सकते हैं have you seen the Taj Mahal, and has में आप भरेंगे he has a pen, and had में आप भर सकते हैं he had a pen, right. So अब क्या करना है आपको, write five lines on my pet. अब आपको माई पेट पर फाइव लाइंस लिखनी है। जैसे मैं आपको अगर एग्जांपल के लिए बताऊं तो मेरे पास एक डॉग है, पेट एनिमल, उसका नाम है टाइगर, तो उस पर मैं फाइव लाइंस लिखूंगी कुछ इस तरह से। I have a pet animal, it is a dog, his name is Tiger, he tiger ran fast, tiger eats bread and milk, right. So अब यहाँ पर हमें एक पोयम दी गई है छोटी सी। A wise old owl lived in a oak, the more he saw the less he spoke, the less he spoke the more he heard, why can't we all be like the wise old bird. So इसमें एक बुद्धिमान बूढ़े उल्लू के बारे में बताया गया है। आउल यानी उल्लू, ओल्ड यानी बूढ़ा, एंड वाइज यानी बुद्धिमान। इसमें बताया गया है कि जो आउल है वो ज़्यादा देखता है और कम बोलता है, और वो कम बोलता है और ज़्यादा सुनता है। और इसमें बोला गया है कि क्या हम भी उस बुद्धिमान बूढ़े पक्षी की तरह नहीं हो सकते।
सो नेक्स्ट हमें एक पिक्चर स्टोरी दी गई है द टॉकटिव टर्टोइज। आपने ये कहानी सुनी होगी कहीं ना कहीं, फिर भी मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। जैसे यहाँ लिखा है look at these picture and tell the story about the talkative tortoise. फिर यहाँ पर क्या होता है, ये जो दो हंस होते हैं ये कछुए से बोलते हैं कि हाँ, ये कछुआ इन हंसों से बोलता है कि मुझे घूमने जाना है। फिर ये दोनों ऐसे अपने पैरों के बीच में डंडी लगाकर इसको ले जा रहे होते हैं। फिर ये बातें कर बातें करने के लिए अपना मुंह खोलता है और इसके मुंह से वो डंडी छूट जाती है और ये नीचे गिर जाता है। सो, यहाँ पर है मैं लेट्स कॉपी एंड राइट। यहाँ पर आपको क्वेश्चंस बनाने हैं और इसके आंसर्स भी लिखने हैं। आप यहाँ पर एक बॉक्स में देख सकते हैं, यहाँ पर ये सारे क्वेश्चंस दिए गए हैं। सो, आप ये खुद भी कर सकते हैं। सो, ये था आपका चैप्टर। एंड अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.